इस समय बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में नींबू काफ़ी सस्ते मिलते हैं। और अगर आपको नींबू का अचार बनाना है तो आप इस मौसम में बना सकते हैं। मैंने भी दो तरह का नींबू का अचार बनाया है और वो भी इंस्टेंट वाला, एक खट्टा अचार और एक मीठा अचार। तो आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही रेसिपी पसंद आ रही हो तो रेसिपी को सेव कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी मैं मेरी किचन में बनाती हूँ वो घर के मसालों से और इंस्टेंट इजी बनाती हूँ। साथ ही उसमें टेस्ट भी होता है भर भर कर। तो चलिए यहाँ पर बनाना शुरू करते हैं ये टेस्टी सा खट्टा खट्टा सा मीठा मीठा सा नींबू का अचार। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं, यहाँ लगभग ये 400 ग्राम नींबू हैं। मैं 500 ग्राम लेकर आई थी पर उसमें से कुछ यूज़ हो गए हैं, तो यहाँ पर ये लगभग 400 ग्राम नींबू हैं। नींबू को हमें पहले से ही धुलकर साफ़ करके पोंछ के लेना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पानी होगा, मॉइस्चर होगा तो फिर नींबू का अचार ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। पर यहाँ पर जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसे आप सालों साल रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और खाने में बहुत ही टेस्टी। बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, आप खाइए। अभी सर्दियाँ आने वाली हैं तो ये दाल चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो पीसेस आप अपने मन के मुताबिक काट सकते हो, जैसे भी आपको छोटे एक नींबू में आठ पीस निकालने हैं या एक नींबू में चार पीस निकालने हैं, वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने जो बहुत ज़्यादा बड़े साइज के थे उनके मैंने आठ पीसेस कर लिए हैं और जो छोटे नींबू थे उनके मैंने यहाँ पर चार पीसेस कट करके रख लिए हैं। बीज जो निकल रहे हैं उन्हें मैं साइड में करती जा रही हूँ। तो इस तरह से सारे नींबू जब कट हो जाएंगे फिर मैं आपको बताती हूँ कि मैंने यहाँ पर किस तरह से फटाफट से ये नींबू का अचार डाला है। रेसिपी बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है, आप इसको जब जी में आए तब बना सकते हो। तो यहाँ पर लीजिए सारे नींबू कट हो गए हैं, बीज मैं निकाल दूँगी और इस तरह से हम यहाँ पर नींबू को ले लेंगे कांच के बाउल में। यहाँ पर आपको पीतल का, लोहे का, एल्युमिनियम का बर्तन यूज़ नहीं करना है। जब हम नींबू का अचार बनाते हैं तो हमें यहाँ पर कांच का या फिर प्लास्टिक का बर्तन लेना होगा। स्टील का आप यूज़ कर सकते हो, आप स्टील का भी ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने सारे इस तरह से मिक्सिंग बाउल में निकाल लिए हैं नींबू। और अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद नमक जो नॉर्मल हम खाने में यूज़ करते हैं, और एक चम्मच सेंधा नमक। यहाँ पर मैंने एक चम्मच सेंधा नमक और एक चम्मच यहाँ पर सफ़ेद नमक लिया है और दोनों को अच्छे से नींबू में मिक्स करेंगे और छोड़ देंगे लगभग दो से तीन घंटे के लिए।
अगर आप इसको नहीं छोड़ना चाहते हैं तो फिर आप इस अचार को बनाने के बाद क्या करेंगे वो मैं बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी कि मैं दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दूँ, मैं बस उतनी देर के लिए रख रही हूँ जितनी देर में मेरा मसाला तैयार होगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, नॉर्मल से मसाले हैं जो सबकी किचन में मिल जाते हैं। साबुत धनिया, हींग, जीरा, सौंफ और थोड़ी सी अजवाइन, साथ में मैंने यहाँ पर methi dana लिया है और एक चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर rai dana भी लिया है। ये वही मसाले हैं जो नॉर्मल हमें हमारी किचन में मिल जाते हैं, पर इनमें जो खुशबू होती है और जो फ्लेवर होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया और पैन में इन मसालों को हमें करना है ड्राई रोस्ट। कोई भी ऑयल वगैरह यूज़ नहीं करना है। धीमी आंच पर हम इनको ड्राई रोस्ट करेंगे जब तक इनमें अच्छी सी खुशबू नहीं आने लग जाती है। तो यहाँ पर अच्छी सी भीनी भीनी जब खुशबू आने लगेगी तब हम इस मसाले को बंद करेंगे। मैंने मेरे चैनल पर एक स्टीम वाले मीठे नींबू का भी अचार डाला है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। अगर आप वहाँ से वो इंस्टेंट वाला अचार देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, जिसको आप बनाएं और तुरंत खा सकते हैं। इतना बढ़िया बनकर तैयार होता है। नींबू वगैरह बिल्कुल भी गलाने की ज़रूरत नहीं होती है और वो एकदम यूनिक ही अचार बनता है जिसको हम नींबू को स्टीम देकर बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, आपसे बात करते हुए मेरा मसाला अच्छे से इस तरह से रोस्ट हो गया है। जैसे ही मसाले रोस्ट होंगे हम उन्हें साइड में प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये अच्छे से रूम टेम्परेचर पर आ जाएं। फिर आप इनको मिक्सी के जार में डालिए और दरदरा होने तक इनको पीस लेना है। बहुत ज़्यादा महीन पाउडर नहीं करना है, हल्का सा दरदरा ही इसको हम रखेंगे तभी अचार में इसका फ्लेवर आएगा। ये देखिए, इस तरह से हमें मसाले पीस कर तैयार करने हैं। तो मसाले हमने साइड में निकाल लिए और अब हम उठा लेते हैं जो नींबू हमने नमक लगाकर रखे थे। तो यहाँ पर हल्का सा नींबू में मॉइस्चर आ गया है नमक की वजह से, तो इनको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद जो हमने मसाले रखे हैं पीस कर ड्राई रोस्ट करके, उन मसालों को यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्ची, इससे थोड़ा तीखापन आ जाएगा और खट्टा और तीखा अचार अच्छा लगता है। और इन सभी मसालों को इस तरह से टॉस करते हुए आप मिक्स कर दीजिए बढ़िया सा, या फिर आप स्टील का चम्मच ले लीजिए या लकड़ी का स्पैटुला ले लीजिए, उससे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ पर ये सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं मिलाऊंगी थोड़ा सा अच्छा सा कलर लाने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच भर कर ली है कश्मीरी लाल मिर्च। तो कश्मीरी लाल मिर्च को मिलाएंगे और उसके बाद यहाँ पर मैंने पैन में साइड में थोड़ा सा सरसों का तेल गरम कर लिया था और गरम तेल को ठंडा करने के बाद यहाँ पर हम डाल देंगे।
वैसे तो आप इसमें तेल ना भी डालें तो भी ये अचार चलता है, पर मेरी मम्मी इस तरह से तेल डालकर बनाती थी और मुझे वही अचार अच्छा लगता है, इसलिए आप सबके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि आप भी डाल कर देखिए, बहुत अच्छा लगता है इस तरह से और ख़राब होने के चांस भी बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। आप इस अचार को सालों साल रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, कोई फंगस नहीं आएगी इसमें और ना टेस्ट ख़राब होगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये है मीठा वाला इंस्टेंट अचार जो मैंने स्टीम करके नींबू को बनाया था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। तो आप एक बार ये भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ पर हम कांच की इसी तरह की एक बरनी और ले लेंगे और बरनी को हमें धुल कर धूप दिखाकर अच्छे से सुखा लेना है, पानी नहीं होना चाहिए उसमें। और इस अचार को हम इस बरनी में रख देंगे। अब मैंने आपको शुरू में बताया था कि या तो चार पाँच घंटे के लिए छोड़ दीजिए या फिर अचार को आप थोड़ी देर के लिए, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए धूप दिखा दीजिए, एक एक दो दो घंटे की। इसके ऊपर आप पतला सा कपड़ा बांध दीजिए कॉटन का इस जार के ऊपर और धूप दिखा दीजिए। लीजिए, तैयार है अचार।